Hello my dear students, welcome back to Magnet Brains. My name is Shilpi Tiwari और आज करेंगे general knowledge का न्यू टॉपिक जिसका नाम है young role models. क्या मतलब होता है young role models का? सो चिल्ड्रन, कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हम किसी को देख के बहुत ज़्यादा इंस्पायर हो जाते हैं, हमें ऐसा लगता है कि यार अब यही बनना है, मुझे तो उसकी तरह बनना है। ऐसे बातें करते हो ना आप सब कभी-कभी। क्या है वो चीज़? चिल्ड्रन, जब आप किसी को देख के बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड फील करते हो या फिर इंस्पायर होते हो, आपको लगता है कि आपको वही जाके बनना है, तो वो चिल्ड्रन आपके एक प्रकार के role model होते हैं, इजंट it? आप उनको मतलब अपना एक इमेज मानते हो और आप ये सोचते हो कि उसी दिशा में बढ़ना है, उसी डायरेक्शन में बढ़ना है और आगे जाके उन्हीं की तरह काम करना है, उन्हीं की तरह बनना है, इजंट it? सो चिल्ड्रन, हम सबकी लाइफ में कोई ना कोई role model होता है जिसका हम एग्जाम्पल सेट करते हैं और आगे जाके उसी तरह से काम करते हैं ताकि हम उनकी तरह बन सकें। लेकिन चिल्ड्रन, ऐसे role models हमारी कंट्री इंडिया में भी हैं, इंडिया के बाहर में भी हैं, जिन्होंने बहुत ऐसे अच्छे-अच्छे काम किए हैं जिनसे बहुत से लोग इंस्पायर हुए हैं। और आज हम उन्हीं कुछ role models के बारे में बात करेंगे, क्योंकि चिल्ड्रन, जो लोग अच्छा काम करते हैं वो हम सभी को, चाहे छोटे हों बड़े हों, उनको इंस्पायर करते हैं, उनके लिए एक अच्छा एग्जाम्पल सेट करते हैं और लोग गुड पीपल बनते हैं। बट जो लोग चिल्ड्रन बुरा काम करते हैं, क्या कोई उनकी तरह बनना चाहेगा? इनफैक्ट हम उनको हमेशा कहते हैं यार he such a bad boy, he such a bad girl, isn't it? तो उनकी तरह कोई नहीं बनना चाहता, उनका एग्जाम्पल कोई नहीं लेना चाहता। सो चिल्ड्रन, हमेशा एक role model की तरह रहना चाहिए, ऐसा बनना चाहिए बड़े होकर के लोग आपको देख के भी ये फील करें कि आगे जाके उसकी तरह बनना है, इजंट it? और ये कहलाता है role model. और आगे यहाँ पे लिखा है young role models, मतलब ये जो भी role models जिनके बारे हम आगे जाके पढ़ेंगे समझेंगे, वो लोग कुछ ज़्यादा बड़े नहीं हैं, वो लोग सब यंग हैं, कम एज के हैं चिल्ड्रन, बट स्टिल अपनी इस कम एज में भी उन्होंने बहुत सारा नाम कमा लिया है। Okay children, so let's start the chapter young role models. Okay, elders always teach children about right and wrong, है ना? जो एल्डर्स होते हैं वो हमें बताते हैं ना कि क्या सही है क्या गलत है। जैसे हमारे घर के जो बड़े होते हैं वो हमें बताते हैं यार this should not be done, no should not do this, right, yes this is right, ऐसा कहते हैं ना। तो जो भी घर के बड़े होते हैं या फिर जो हमसे बड़े होते हैं वो हमें हमेशा गाइड करते हैं that what is right and what is wrong. True है, सबके साथ होता है, कोई बात नहीं यहाँ पर ऐसी, all right. So elders always teach us about right and wrong.
Then, but what happens when elders lose their way and set bad examples for the younger generations? But children, just imagine कि क्या होगा जब बड़े अपने सही तरीके को छोड़ दे, मतलब जो चीज़ करनी चाहिए उन्हें वैसा छोड़ दे, अच्छे बनना छोड़ के अगर वो children bad example younger generations के सामने रख दें तो कैसा होगा। जस्ट इमेजिन कि एक जो कोई आपसे एल्डर है या फिर आपसे कोई बड़ा है, वो आपके सामने क्या करता है, चोरी करता है, तो आपके सामने अच्छा एग्जाम्पल सेट होगा कि बैड एग्जाम्पल सेट होगा? ऑब्वियसली बैड एग्जाम्पल सेट होगा। आप कभी नहीं चाहोगे उसकी तरह बनना और आपको कहीं ना कहीं उस पर्सन के लिए बैड फीलिंग्स आ जाएंगी, राइट? तो चिल्ड्रन हमेशा जो बड़े होते हैं हमसे, उन्हें छोटों के सामने क्या करना चाहिए, अच्छा एग्जाम्पल सेट करना चाहिए। उनके काम भी वैसे होने चाहिए जिससे छोटे बच्चे या फिर उनसे जो भी छोटे लोग हैं उनसे इंस्पायर्ड रहें, अच्छे एग्जाम्पल को ऐसे लेके चलें, इजंट it? ना कि ऐसा कि कुछ गड़बड़ काम करते हो आप, या फिर आप अपने टीचर्स की नहीं सुन रहे, आप अपने पेरेंट्स की नहीं सुन रहे और आपके छोटे भाई बहन आपको देख रहे हैं कि आप कितने डिसरिस्पेक्टफुल हो रहे हो, तो उनको क्या लगेगा, अच्छा ऐसे करते हैं क्या ये, हम भी ऐसे करेंगे। तो आपको बैड एग्जाम्पल नहीं सेट करना है, आपको गुड एग्जाम्पल सेट करना है ताकि जो आपसे छोटे हैं, जो आपसे यंग जनरेशन के हैं, वो आपसे सीखें, अच्छी चीजें सीखें, ना कि गलत चीजें सीखें, isn't it? Okay, then children never think lesser of yourselves, है ना। चिल्ड्रन कभी भी आपको अपने को कम नहीं समझना है, कभी भी नहीं, कभी भी नहीं। चाहे आप पढ़ाई में अच्छे हो तो आप स्पोर्ट्स में अच्छे हो सकते हो, राइट? हो सकता है कोई पढ़ाई में उतना स्ट्रांग नहीं होता बट स्पोर्ट्स में अच्छा हो सकता है, कोई पढ़ाई में बहुत अच्छा होता है बट स्पोर्ट्स में उतना अच्छा नहीं हो सकता है, कोई दोनों में अच्छा नहीं होता तो किसी की आर्ट ड्राइंग बहुत अच्छी होती है। तो कभी भी अपने को कम नहीं समझना है। Children never think lesser of yourselves, कभी भी अपने को कम नहीं समझना है। You have the power to change the world. आपके अंदर चिल्ड्रन वो सारी पावर है, वो सारी ताकत है कि आप पूरी दुनिया को बदल सकते हो। ओके, पूरी दुनिया को आप बदल सकते हो चिल्ड्रन, इतनी शक्ति आपके अंदर है, इतना पावर आपके अंदर है। If you don't believe, look at some of your peers. So children, now the story begins. अगर आपको नहीं विश्वास हो रहा है कि आपके अंदर भी वो पावर है, आपके अंदर भी वो ताकत है कि you can change the world, you can set good example in front of others, तो चिल्ड्रन आज हम उन्हीं young role models के बारे में बातें करेंगे जिन्होंने पूरी दुनिया में एक अच्छा एग्जाम्पल सेट किया है और आज वो बहुतों के young role models हैं। Okay, so let's start and study about those young role models, children.
The first young role model is children malala yousafzai. Okay, आप मेरे पीछे उनकी पिक्चर देख सकते हैं। She is malala yousafzai. All right, क्या किया है इन्होंने देखिए। She is the youngest person to win the Nobel Prize. So children, malala yousafzai जो थी वो सबसे छोटी हैं और छोटे में ही उन्होंने नोबेल प्राइज जीता है। यस चिल्ड्रन, जो लोग बहुत अच्छा काम करते हैं उन्हें नोबेल प्राइज मिलता है। ओके, और जो malala yousafzai हैं, शी इज द यंगेस्ट, मतलब जो लोग को मिलता है उनमें सबसे छोटी उम्र में जिनको मिला है वो यही है। And she is the winner of children Nobel Prize. She is a Nobel Prize winner. लेकिन ऐसा क्या किया था इन्होंने कि इनको नोबेल प्राइज मिला? So come will read out. So she fought for the education of women and children in Northwest Pakistan, a place where the militants did not let women study. So children, malala yousafzai ने women education और children education के लिए लड़ाई की थी। कहाँ पे? नॉर्थ वेस्ट पाकिस्तान में, जहाँ पे जो मिलिटेंट्स होते हैं वो औरतों को पढ़ने की इजाज़त नहीं देते हैं, जो उन्हें नहीं अलाउ करते हैं। बट स्टिल malala yousafzai ने किसी भी बात की टेंशन ना लेते हुए विमेन और चिल्ड्रन के education की राइट के लिए लड़ाई की और उन्होंने वहाँ पे सक्सेस प्राप्त किया और इसलिए इस बात के लिए चिल्ड्रन उन्हें नोबेल प्राइज दिया गया है ना। जस्ट इमेजिन कि मिलिटेंट्स जो होते हैं वो कितने खतरनाक होते हैं, राइट? तो उनके सामने भी चिल्ड्रन वो डटी रही और bravely she fought and then she took the right of giving the power of education to women and the children of Northwest Pakistan. So she is malala yousafzai children, the youngest Nobel Prize winner. Okay, तो आप देख सकते हैं चिल्ड्रन के छोटे हुए तो क्या हुआ, बट स्टिल ऐसे ऐसे लोग काम कर जाते हैं जो अपना नाम मशहूर कर देते हैं, isn't it? So she was malala yousafzai. Then she wanted to study and become the prime minister of her country. वो चाहती है थी कि वो पढ़ाई करें और अपनी कंट्री की प्राइम मिनिस्टर बने। ऑल राइट, क्योंकि उनकी सोच बहुत अच्छी थी, वो आगे बढ़ना चाहती थी और वो चाहती थी कि वो अपनी कंट्री की क्या बने, प्राइम मिनिस्टर बने और कंट्री में वो सारी चीज़ें सही कर दे जो गलत हो रही थी। All right, then For all her efforts to study and fight for education, Malala was shot by the terrorist when she was only 15, but she survived. Look, children, उस पावर को पाने के लिए विमेन education और बच्चों के education की फाइट करते करते, मतलब उसको पावर को पाने के लिए कि उनको education मिले, वो फ्री हैं, उन्हें मिलना चाहिए, उन्हें अलाउ करना चाहिए पढ़ाई करना। चिल्ड्रन, इसी चक्कर में मलाला को क्या किया गया था मिलिटेंट्स ने, टेररिस्ट ने, उन्हें शॉट कर दिया था, मतलब उन्हें गोली मार दी थी चिल्ड्रन।
जब वो सिर्फ 15 इयर्स की थी। Can you imagine, only 15 years old and she was fighting for her women and education so that they can get the education children. And the terrorist of Northwest Pakistan, they shot her at the age of 15, but children she still survived. वो फिर भी बच गई। और चिल्ड्रन आप देख सकते हैं कि इतनी छोटी उम्र में उन्होंने कितना बड़ा काम कर रहे थे कि उन्हें education दिला रहे थे अपने विमेन और चिल्ड्रन को, उन्हें राइट्स दे रहे थे कि आप सबको भी हक है पढ़ाई करने का। और इसी बात से टेररिस्ट जो थे वो नाराज़ हो गए और उन्होंने उन्हें गोली मारने की कोशिश करी, but still by God grace she survived. Then today she stands and fights for the education of women and children in Pakistan. और आज भी चिल्ड्रन वो खड़ी हैं, वो लड़ाई कर रही हैं औरतों और बच्चों की education के लिए पाकिस्तान में। तो अभी भी लड़ाई खत्म नहीं हुई है, it's still going on. Malala Yousafzai is still standing and fighting for the right of education for their women and children. Children, so she is Malala Yousafzai, Nobel Prize winner of Pakistan. Okay, तो आप देख सकते हैं कितनी छोटी उम्र से भी चिल्ड्रन इनके दिमाग में वो चीज़ें आती हैं कि उन्हें कुछ अच्छा करना है, अच्छा एग्जाम्पल सेट करना है लोगों के लिए, isn't it? So next है हमारे जो नोबल, जो नेक्स्ट है हमारे जो young role model, उनका नाम है mohammad manan ansari. Okay, so you can see in the picture right next to me mohammad manan ansari children, he is from India. क्या किया था इन्होंने? Mohammad Manan Ansari, an 18-year-old, fights for other children's rights to education in India. So children, जैसे malala yousafzai ने अपनी कंट्री के education की लड़ाई की, उसी तरह से mohammad manan ansari जो 18 साल के हैं, वो किसकी लड़ाई करते हैं? दूसरे बच्चों की राइट टू education की लड़ाई करते हैं। वो चाहते हैं कि सभी बच्चों को हक मिले पढ़ाई करने का, ऐसा कोई बच्चा नहीं छूटे इंडिया का जिसको पढ़ाई ना करनी पड़े या फिर वो पढ़ाई से या फिर उसको पढ़ाई करने का मौका ना मिले, and he fights for it. Okay, so he is Mohammad Manan Ansari children. All right, so आप देख सकते हैं सबकी एज क्या है बच्चों, छोटी है, they are not that big, they are not elders, they all are young, but still children, they are doing so much good for work, good work for us, isn't it? All right. He was 8 years old when he was sent to mica mines to work. तो आप जानना चाहेंगे mohammad manan ansari के दिमाग में ये चीज़ क्यों आया कि हम सबको भी education मिलने का हक है? क्योंकि children, he was only 8 years old, वो सिर्फ 8 साल के थे जब उनको चिल्ड्रन माइका माइंस भेजा गया था वर्क करने के लिए। माइंस मतलब खदाने, खदाने मतलब आपको ज़मीन के नीचे जाना है माइका निकालने के लिए। Mohammad Manan Ansari was only 8 years old. क्योंकि वो पढ़ाई नहीं कर सकते थे तो उनको काम के लिए भेज दिया, मजदूरी के लिए भेज दिया कि जाओ माइंस में जाओ। And he was only 8 years old. All right, तो आप देख सकते हैं कितने हार्डशिप थी इनकी life. Life was not that good, ना ही रोज़ी रोज़ी थी कि सब कुछ मिल रहा था तो लड़ाई कर रहे हैं विमेन और चिल्ड्रन के education के लिए, कुछ नहीं था, खुद भी बहुत मुश्किल से निकले हैं। Thankfully, his parents helped him leave that work and take up education with the help and support of others. लेकिन चिल्ड्रन, जो mohammad manan ansari के पेरेंट्स थे, उन्होंने रियलाइज़ किया कि डिफ़िकल्ट है काम और उन्होंने चिल्ड्रन mohammad manan, manan ansari का काम छुड़वा दिया और दूसरों की मदद से उन्हें education दिलाई। Okay, so he is thankful to his parents that he helped, they helped him to take the education further children with the support of others. तो mohammad manan ansari के जो पेरेंट्स थे उन्होंने उसका काम छुड़वाया और उसे education दिलवाई दूसरों की मदद से। All right, then today he works to help other children get rid of mines and pursue education. So children, mohammad manan ansari को ये पता था कि कितना डिफिकल्ट है माइका माइंस में काम करना और इसलिए चिल्ड्रन आज when he is 18 years old, he is still fighting for those children who are working in the mica mines और वो उन सारे बच्चों को education दिलाने की कोशिश करते रहते हैं। He is fighting for their education because he knows कि जो बच्चे हैं जो काम कर रहे हैं उनकी काम करने की नहीं है अभी लाइफ, उन्हें पढ़ाई करना है, क्योंकि हो सकता है कि बच्चे पढ़ाई करके कुछ अच्छा आगे कर सके, है ना। तो सबको education मिलना चाहिए, everybody should have right to get the education. So this is what Manan Ansari is doing. He is still fighting for the children who are going and working in the mica mines. वो चाहते हैं कि माइंस में बच्चे ना जाएं और आगे की पढ़ाई परस्यू करें, आगे की पढ़ाई प्राप्त करें। All right, now xiuhtezcatl Martinez. Now we will learn about some different personality children. इनका नाम क्या है? xiuhtezcatl Martinez is an 18-year-old boy. Okay, he is an 18-year-old boy who helps protect the environment in Colorado. Children, ये क्या करते हैं? He is also young, he is only 18-year-old boy और ये children Colorado which is in USA वहाँ की environment को protect कर रहे हैं, उसे बचाने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, छोटे हैं तो क्या हुआ, सपने बहुत बड़े-बड़े हैं और आगे भी वो बढ़ते जा रहे हैं। He is part of a group that helps to clean and protect the air, water and earth. ये जो है मार्टिनेज, ये एक ग्रुप का पार्ट है चिल्ड्रन, जो लोग क्या करते हैं, एनवायरनमेंट को क्लीन करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं एयर, वाटर और अर्थ को, क्योंकि एनवायरनमेंट तो बहुत इंपॉर्टेंट है, हम सभी एनवायरनमेंट में ही रह रहे हैं। सोच लो अगर एनवायरनमेंट नहीं रहा हमारा अच्छा तो हम क्या रह पाएंगे, नहीं ना। तो ऐसे ही कुछ लोग हैं चिल्ड्रन, जो ग्रुप ऑफ पीपल है मार्टिनेज का, जो क्या कर रहे हैं, एनवायरनमेंट को क्लीन करने में हेल्प कर रहे हैं, उसे बचा रहे हैं। ओके, He has been speaking about saving the environment since he was 6 year old. So children, आज ये 18 years के हैं, लेकिन ये काम वो 6 साल से कर रहे हैं। He has been telling this to people, save the environment, protect the environment. तो 6 साल से ही इनको ये रियलाइज हो गया था कि एनवायरनमेंट कितना ज़रूरी है और कितना हम उसको पल्यूट कर चुके हैं। सो देखो चिल्ड्रन, एज कहीं मैटर नहीं कर रही, 6 साल का बच्चा भी ये समझ रहा है और अच्छा काम कर रहा है और एक अच्छा एग्जाम्पल सेट कर रहा है, है ना। सो चिल्ड्रन, आप सबके सामने ये एग्जाम्पल्स हैं, कितने छोटे-छोटे लोग ने भी कितना नाम कमाया है और कितने अच्छी तरह से काम कर रहे हैं और लोगों के सामने एक अच्छा एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं, isn't it? There are so many There are many such children all over the world who have decided to help others and fight against different problems of their society. So yes children, ये तो हमने तीन लोगों की बातें करी, लेकिन दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं, बहुत से बच्चे हैं ऐसे चिल्ड्रन जो डिसाइड कर रहे हैं और दूसरों की मदद कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे काम कर रहे हैं और अपने सोसाइटी की प्रॉब्लम्स को ख़त्म कर रहे हैं। ओके, अभी तो हमने तीन के बारे में आपको बताया, लेकिन ऐसे बहुत से लोग हैं जिन्होंने अपना एक एग्जाम्पल सेट किया है। They are role models for so many, they are protecting the environment, they are doing so much for society, they are helping others and they are doing so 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 many things, right? तो चिल्ड्रन, हम सबको भी एक अच्छा एग्जाम्पल सेट करना है सोसाइटी में, ना कि बैड एग्जाम्पल सेट करना है, क्योंकि चिल्ड्रन आप सब तो हमारे फ्यूचर जनरेशन हो, फ्यूचर हो। अगर आप सब अच्छा काम करेंगे तो अपने आप दुनिया बदलेगी और दुनिया में चेंजेस आएंगे और सब कुछ सही हो जाएगा, isn't it? So this was the chapter children, young role models, जिसमें हमने उन लोगों के बारे में बातें की जिनकी एज ज़्यादा नहीं है but still they have done a lot. Okay, now अब एक इन्फॉर्मेशन कि अगर आपको Magnet Brains के वीडियोस देखने होते हैं, जाना है गूगल क्रोम पे, लिखना है W W W dot magnet brains dot com. उसके बाद ये साइट खुलेगी जिस पे लिखा रहेगा India number one hundred percent free online education platform. नीचे दिए रहेंगे classes. For example you are in class 2, click class 2, आपके सारे subject teachers with their subjects आपको दिखेंगे। अब मान लीजिए आपको gk पढ़ना है तो आप वॉच नाउ gk करिए, आपके सारे चैप्टर वाइज वीडियोस gk के आपको दिखने लगेंगे। कोई पर्टिकुलर वीडियो देखना है किसी चैप्टर का, play the button and the video will start. So ये था आपका topic young role models. Next video में करेंगे इसी चैप्टर की एक्सरसाइज। तब तक के लिए Magnet Brains को लाइक फॉलो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि Magnet Brains होता है kindergarten to grade 12 free videos and free education. Thank you.